आपको एक बार और बताए कि मुख्य मंत्री की मार रूपी सोरेन को हैदराबाद ले जाया जा रहा बहतर इलाज के लिए उन्हें हिल्वियो अस्पताल में भरती कराया गया था उनकी तबियत जब बिगडी थी लेकिन हालत में सुधार होता नहीं देख अब उन्हें बहतर इलाज के लिए हैदरबाद ले जाया जा रहा हमारे साथ सायोगी सत्वरत करण जुड़ेवे हैं सीधे उनका एक बार रुक कर लेते हैं सत्वरत देखें अब उन्हें थोड़ी देर में यह चार्टर प्लेन जो है वो उडान भरने वाला है लेकिन इस बीच यह डॉक्टर अपनी माता जी से तो उन्हें कहा था कि फिलाल चिंता की कोई बात नहीं हो रहा था चिकित्सक लगतार अपने अस्तर से प्रयास कर रहे थे जितने बड़े गेस्ट्रोलोजिस्ट चिकित्सक हैं राजधानी राची में उन्हें सभी चिकित्सकों से लगतार उनका इलाज चल रहा था लेकिन इलाज में कोई खास असर नहीं हो पा रहा था यही कारण है कि कल राची राजधानी के जो चिकित्सक हैं हिल्भी अस्पताल के जो चिकित्सक हैं वो हैदराबाद के जाने माने देश के gastrologist है Dr. Nageswar Reddy उनसे वीडियो conferencing के माध्यम से मुलाकात करते हैं मरीज के बीमारी संबंधी जानकारी दी जाती है और उसके बाद खुद डॉक्टर Reddy वो रूपी सोरेन का इलाज करने की इच्छा जताते हैं उसके बाद यह निर्ने लिया जाता है कि रूपी सोरेन को जो है वो बहतर इलाज के लिए हदराबाद ले जा जाएगा सुबा करीब दस बज़े से ही हिल भीव अस्पताल से लेके एरपोर्ट जो है वो ग्रीन कोरीडोर के रूप में डबलब कर दिया गया था यानि कि उट देश से था कि जब मुक्यमंत्री हैमन् हिल भीव अस्पताल से एरपोर्ट पहुंचेंगी उस बिच किसी भी तरह की कोई परिसानी कोई रुकावट जो है ट्राफिक की वो नहीं हो फिलाल रूपी सोरेन जो है वो एरपोर्ट पहुंच चुकी है और कुछी देर बार जो चार्टर विमान है वो हैदराबाद के ल होकर राची लोटे बिल्कुल सभी को यही उमीद की वो जल्द से जल्द वहां से बहतर रिलाज के बाद सकुशल होकर वापस लोटेंगी बहुत-बहुत शुक्रिया सत्वरत तमाम जानकारी के लिए आपका तो देखें अब थोड़ी देर में यह चार्टर प्लेन ओडान भरेगा लेकिन थोड़ी देर पहले हमने तस्वीरे आपको तमाम तस्वीरे दिखाई जब दिशोम गुरू शिबू सोरेन खुद मिलने पहुचे रूपी सोरेन से हिलवी उस्पताल उसके बाद ग्रीन कोरिडोर बनाकर रूपी सोरेन को लाया किया एरपोर्ट पर पहले स मुख्यमंत्री मौजूद थे क्योंकि मुख्यमंत्री और उनकी पतनी कलपना सोरेन भी उनके साथ हैदराबाद जा रही है